मार्किट में इस तरीके के आमले को देखकर रहा नहीं गया आमला इतना बढ़िया मिला इसकी रेसिपी बनाए बना कैसे रह सकते हैं चले आज शुरू करते हैं से अलग तरीके से बनाने के लिए आज मैं बना रहे हूँ आमले के घुड़ के साथ चट्नी बहुती अमेजिंग बहुती टेस्टी बनेगी और हर खाने के साथ आप थोड़ा सा चमच लेकर एक चटनी खाएंगे तो बहुती अच्छा लगेगा हमें बच्चों को किसी भी तरीके से विटेमिन सी से भर पूर ये आमला जरूर देना चाहिए तो इस वीडियो को आप आखिर तक देखिए बहुत पसंद आएगा तो यहाँ पर मेर पार आमला है जिसे मैं सारे को ग्रेट कर देती हूँ ये देखिए मैंने आमलों को वाश कर लिया पोच लिया और एक मोटे ग्रेटर से या पतले ग्रेटर से इसको मैं ग्रेट कर रही है ग्रेट करते टाइम मैंने ग्लप्स इसलिए पहने हैं क्योंकि आमला अपना कलर छोड़ता है काला कर देता है हाथों को तो आप भी या तो गलप्स पहनिए या फिर बारिक मोटे टुकुड़े करकर इसी ग्राइंड कर लीजे मिक्सी में ये आपकी चोईज है आप कैसे करना चाहते है ये एक बोल भरके आधा किलो आमला है तो सबसे पहले चटनी बनाने के लिए मैंने एक याँ पर कढ़ाई लि इन सब को हम चटकने देंगे और ये आमला ग्रेट किया हुआ इसके अंदर डाल देंगे ये बन भी फटाफट जाती है और ये चटनी स्वादिश्ट भी बहुत लगती है पूरे साल बर इस आमले को आप चटनी के तौर पर तो रखी देते हैं मुरब्य के तौर बर लेकि आमले को पकाते रहेंगे अब इसमें करीब करीब हमारे पास आदा किलो आमला है तो धाई सो ग्राम से तीन सो ग्राम के आसपास आप डाल दीजिए इसमें गुड गुड को मैंने ग्रेट करके इस तरीके से डाल दिया इसके अंदर और एक मुठी करीब मैं इसमें डाल रह क्योंकि यह काफी पुराना गोड़ है, लेकिन टेस्टी बहुत लगेगा इस पुराने गोड़ से यह चत्नी. अगर light कलर का होगा, तो आपकी चत्नी थोड़ी light कलर की बनेगी, dark कलर का गोड़ होगा, तो dark कलर की बनेगी. लेकिन कई बच्चे आमला खाना पसंद नहीं करते तो उनके लिए ये चटनी बना कर अगर आप रख देंगे तो उन्हें एक चटनी लगेगी जरूरी नहीं वो समझ पाएंगी ये आमला है हम और कुछ तो जादा नहीं कर सकते पर जो सीजनल चीज हैं उन्हें हम किसी भी तरीक से बच्चों को खिलाएं यही हमारा फर्ज बनता है ये धीरे-धीरे हम मिक्स करते जा रहे हैं गुड भी उनमें मिक्स होता चला जा रहा है और एक बड़ी आसा कलर आ रहा है और आमला भी दिले-दिले इसके साथ ही सौफ्ट होता चला जाएक कोई एक्स्ट्रा पानी डालने की जरूरत नहीं है आमले के अंदर काफी सारा पानी होता है अब गैस की फ्लेम हम थोड़ा फुल कर देते हैं जिससे गुड़ और आमले का पानी अच्छे से मिक्सो के पकने शुरू हो जाए इसमें कुछ और भी इंग्रीडियन मुझे डालना है यहां लेरियो में एक चमच भर के काला नमक एक चमच छोटा सादा नमक यह सेंदा नमक एक चमच धन्या पाउडर थोड़ी सी लाल मिर्चे थोड़ी सी काश्मेरी लाल मिर्च पाउडर एक चोटा चमच चाट मसाला एक चोटा चमच जीरा पाउडर इन सब मसालों को डाल कर मिक्स कर दीजी आमले की जो खटास होती है थोड़ा कसेला पन गुड़ की वज़ा से कम हो जाएगा पकने के बाद कम हो जाएगा और यह मसालिम के साथ गुड़ के साथ यह बहुत ही चट पटी, मीठी भी, खटी भी चटनी बनकर थ्यार हो जाएगी आप इसे तब तक पकाईए जब तक कि इसका पूरा पानी सूख न जाएगा अब यहाँ डाल रही हूँ एक चमज भर के सौट पाउडर, अधरक का पाउडर, इसे स्वाद भी बड़ेगा और यह हमारी हेल्थ के लिए भी अच्छा है यहाँ मैंने इसमें डाल दिये थोड़े से तरबूज के सीट्स यह छिले हुए मार्किट से कई बार मिलते हैं आप डाल सकते हैं यह बहुत ही अच्छे होते हैं और आप चाहे तो इसमें काजू, बदाम, चिरोंजी, कुछ और भी डाल सकते हैं अब हमें यह चेक करना होगा कि यह प्लेट में जब हम डाल रहें तो पानी पानी अलग से तो नहीं हो रहा है जब यह पानी नहीं हो रहा है अलग तो यह परफेक्ट बनी है और अब आप इसे ठंडा करके किसी एर टाइट जार में भरकर रग दीजी बहुत ही अच्छी लगेगी डाइनिंग पर रख देंगे जो भी खाना खाएगा चाहे ब्रैट के साथ, पराटे के साथ, पुरी के साथ यह बहुत अच्छी लगेगे कलर के उपर बिल्कुल भी मत जाएए, अगर आप किया लाइट कलर का गोड़ होगा तो यह लाइट कलर की बनेगी यह चटनी भी आप अराम से बाहर रख दीजे, कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगी इस तरीके से इंजवाए कीजिए, आपको कैसी लगी यह लाउंजी कह सकते हैं या चटनी, मुझे कॉमेंट करना आप बिल्कुल न भूले अब देखेंगे आमले की दूसरी रेसिपी, इस आमले के मुरब्य में खास क्या है, सबसे पहले चूना यूज नहीं करेंगे, ना ही फिट करी यूज करेंगे गोड़ी यूज नहीं करेंगे, चीनी यूज नहीं करेंगे तो इसे देखी बनाया कैसा है, विल्कुल रजबुले की तरह बड़ा बड़ा आमला मिल गया है तो आप इसे बनाएंगे और पुरे साल इंच्वाए करेंगे तो यहां देखी, आमले काफी बड़े बड़े अच्छे मिल रहे थे, तो यह मैंने ले लिए हैं ओवरनाइट मैंने इस आमले को पानी के अंदर रख दिया था वैसे तो इस आमले के अंदर काफी सारा पानी होता है, विटेमिन सी से बरपूर होता है बहुत सारे संत्रों में जितना विटेमिन सी होता है, उतना विटेमिन सी एक आमले के अंदर होता है और यकीन मानिये, मेरी गरिंटी है, जो लोग आमले का मुरब्बा नहीं खाना पसंद करते ये वाला टाइप का जो मुरब्बा बनेगा 100% खाएंगे, क्योंकि बहुत तेस्टी बनने वाला है तो सबसे पहले हमें क्या करना है, आमले को हमने पोच लिया एक कपड़े से, अब इसे फोक से हमें इसे प्रिक करना है इसके अंदर हम कोई भी चूना या टाटरी वगर या फिट करी कुछ भी नहीं डालेंगे, तब भी ये बहुत ही टेस्टी बनने वाले हैं मैंने यहाँ पर हाफ केजी या उससे थोड़े ज़्यादा है, कुल 10 आमले ले लिया है यहाँ पर मैंने पानी उबलने के लिए रख दिया है, जैसे पानी उबल रहा है, इसके अंदर प्रिक किया हुआ आमला हम डाल देते हैं अब इससे मीडियम फ्लेम पर हमें पकाना है, 5-7 मिट तक जब तक कि हम उसे हाथों से दबाएं, वो आमला अच्छे से दब जाए, मतलब सॉफ्ट हो जाए पूरा खिलना नहीं चाहिए, चार पीस नहीं होना चाहिए, लेकिन खिल जाए, बस इतना हमें चाहिए आमला हमारे स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बैस्ट है तो आमला किसी भी तरीके से हमें खाना चाहिए, और यह मौसम है, बहुत जल्दी जल्दी यह आमले चले जाएंगे, फिर हम डूलते रह जाएंगे तो यह मौसम में आपको जब भी आमला मिले, छोटा मिले, बड़ा मिले, आप ले आएए और इसे बनाएए ज़रूर यह देखिए, आमला बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, इसे मैं पानी से निकाल लेती हूँ इस पानी को भी आप वेस्ट ना होने दे, ठंडा जरके आप इसे वाश कर लीजे अपना बालों को बहुत ही बड़िया है आमले का पानी अब आमले तो मैंने कर ली है, इसे सुखाने की भी जरूरत नहीं है अब हम इसे बनाने जारें, जब मुरब्बा तो हमें गोड नहीं चाहिए, चीनी नहीं चाहिए, कैमिकल वाली हमें चाहिए मिश्री, मिश्री भी वो जो लंबी वाली मिश्री होती है, धागे वाली मिश्री होती है किसी भी दुकान पर आप अच्छी दुकान पर ड्राइव फूट या पंसारी की दुकान पर लेने जाएंगे मिल जाएगी आराम से अब इस मिश्री को आपको क्या करना है छोटे छोटे बारी टुकडे करने या बेलन से या खलबते से कर दीजे और मिक्सी में डाल डाल कर इस तरीक इसका पाउडर बना लीजे ये ट्रिक आप जरूर कीजे जिससे ये पाउडर फॉर्म में जब होगा तो आमलों के अंदर य को मिश्री चाहिए जैसे 600 ग्राम के आसपस मेरे पास ये आमला है तो 500 ग्राम के आसपस आपको मिश्री लेनी है अब आमने एक बतन में वहीं पूरी पीसी ओडै डाल दी है आमले डाल दी है वैसें इस만 बाद इसा ना करें कि बिल्कुल ही पानी ने डाल ऑन दो से त्ह बनाते हैं कभी भी ये रस जो होता है इसका खराप नहीं होता जमता भी नहीं है क्यों क्योंकि ये विटेमिन C से बरपूर है तो कोई प्रॉब्लम आती ही नहीं है जैसे नॉमल हम जब चाशनी बनाते हैं थोड़ा नेबू का रस डालतेंगी जमेंगी ये तो अल्रेडी वि वो विखर जाएगा चार-चार टुकड़े हो जाएंगे तो इस तरीके से आपको दीरे-दीरे चलाएं कि बड़िया से आमले साबुद भी रहे और रसीले भी बने फ्लेम को स्लोई रखें जिससे चीनी जलने न पाए अब यहां देखिए धीमी फ्लेम पर ये मिश्री उस पानी के साथ और आमले का जो पानी अंदर से निकल रहा है उसके साथ गुल गया है अब इसे ढग दीजे स्लो गैस पर करीब करीब ये 30 से 40 मिट तक पकेगा बीच बीच में आप चलाते रहे आप जब बीच बीच में देखेंगे ना इस तरीके से जाग हो जाएगी और आम कर खाएंगे ना तो आप अपने आप इसका चेंज देखेंगे देखेंगे बातों ही बातों में करीब करीब 40 से 45 मिट हो गये मुरब्बा बहुत ही अच्छे से पक चुका है अब मैं इसका गैस बंद कर देती हूं और ये देखें मैं आपको दिखा रहे हूं कितना ही ये बना है थोड़ा सा ठंडा होने के बात मैं इसे आपको निकाल के दिखा रहे हूं जब आमला सौफ्ट भी है रसीला भी है उसका कलर भी बहुत प्यारा है तो बहुत ही बढ़िया यही रिजल्ट हमें चाहिए होता है एक और बात वैसे तो आमले का मुरब्बा ये तयार है आप चाहें तो बस इसे ठंडा करके किसी जार में डाल दीजी लेकिन एक और काम मैं यहाँ पर करने वाली हूँ इसमें मैं कुछ ऐसा इंग्रीडेंट डालने वाली हूँ जिससे यह और टेस्टी हो जाए और बहुत ही बढ़िया हो जाए मैं यहाँ पर तीन चीजे लाई यह तीनों को ही मिक्स करके इसके अंदर अच्छे से डाल दीजी और फिर इसका स्वाद आप देखिए बहुत ही बढ़िया गुलाब जामुन से भी जादा रसीले हैं तेस्टी है और यहाँ देखिए वो खिला हुआ भी है आमला मतलब चारों पीस उसके अलग-अलग नही यहाँ मैंने थोड़ी चाशनी के साथ इन आवलों को तो निकाल दिया है लेकिन बाकी जो चाशनी पड़ी है तो आप इसी में भी डाल सकते हैं पूरी भरी रहे या फिर आपको और आमले बनाने तो उसमें मिश्ट्री थोड़ी कम कर दीजे बाकी की यह चाशनी मिला दें तब भी आपका काम हो जाएगा मतलब बाद में पूरा कठा करके एक किलो आप एक साथ रख सकते हैं जब दूसरी बार बनाएंगे तो आपकी मिश्ट्री थोड़ी कम कॉंटिटी में लगेगी एक और रेसिपी देख लेते हैं आमले की इसे हम दो तरीके से बना सकते हैं ए तो आपको यही लगेगा यह पानी तो बिकार चला जाएगा इसके न्यूट्रियंस खराब होंगे नहीं इसी पानी में ही इस्टोर होगा तो अगर कच्छा पानी डालेंगे तो हमें दोब दिखानी पड़ेगी तो हम इस तरीके से पका रहे हैं इसमें थोड़ा पानी और डाल रहे हूँ हमें इतना पानी चाहिए कि अच्छे से इसके अंदर डूब जाये जिसमें डालोगी एक से डेड़ चमच नमक 3-4 मिटे से पकने देंगे इसे मैं कवर कर देते हूं अब इसे हम चेक कर लेते हैं मैंने एक टुदपिक लिया है जिसे मैं चेक कर रही हूं ये 80% कुक हो गए है मतलब अब हमें गैस बन करना हो अब इसे चटपेटा बनाने के लिए मैंने लिए 4-5 हरी मिर्चे अगर आप ना डालना चाहे तो इसे टेस्टी बहुत बनता है इसे इस तरीके से बड़ी मिर्ची है तो 4 पीस कर लिजी छोटी है तो आप 2 पीस भी कर सकते हैं बहुत तीखी वाली मिर्च नहीं है तो मैंने इने 5 ले लिया है वरना थोड़ी भी डाल सकते हैं और बहुत पसंद है मिर्ची तो और ज़्यादा है डाल दीजी एक तरीके से ये अचार है लेकिन पानी बना चाहे कट करके मिर्ची को मैंने एक बोल में डाल दिया और ये गरं गरं जो पानी है ना आमले का इससी के अंदर हमें डालना है जिसे मिर्ची भी थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए पूरी नहीं पूरी सी सॉफ्ट हो जाए इस आमले के अचार को बनाना आसान तो है लेकिन अगर इसकी आखरी ट्रिक नहीं देगी तो ये आचार खराब भी हो सकता है इस अचार को साउथ में बहुत ज़्यादा बनाया जाता है आप जानते हो वहाँ के लोगों के बाल कितने अच्छे काले वन लंबे होते हैं आमला हमारी इसकिन बालों के लिए राम बाल है हमें किसी भी फॉर्म में इसे खाना चाहिए और इसे अब हम कवन करके रख देते हैं जब यह पूरी तरीके से रूम टेम ट्रेशर पर ठिंडा हो जाएगा तब इस जार में भर के रख और जब हम इसे आट दिन के बाद जब खाना शुरू करेंगे तो यह खटी भी होगी, स्पाइसी भी होगी और नमक की वज़ा से नमकीन भी होगी यह जो आमला है पूरी तरीके से ठंडा नहीं हुआ है लेकिन थोड़ा ठंडा हो गया है तो अब आम इसे साख जार में बिलकुल जो काच का जार या चीनी मिटी का जार होता है उसमें बरियत और साफ होना चाहिए, सूखा होना चाहिए और हाँ, यह तो मैं आपको दे रही हूँ और भी बहुत सारी रेसिपी देने वाली हूँ हामले की क्योंकि बहुत हेल्दी होता है इसे हमें पानी के समेट ही डालना है आप चाहें तो गुटली को हटा के इस वक छोटे-छोटे पीसिस करके भी डाल सकते हैं पर यू बड़े-बड़े बहुत अच्छे लग रहे थे तो मैंने यूँ ही बना लिया है सारी मिर्ची भी डालेंगे और इसका पानी भी डालेंगे तो सबसे पहले में आपको यहां यह दिखाने वाली हूँ कि यह जो आवला है अमने सॉफ्ट कितना किया था यह देखे यह जो कलिया है न उसकी राम से टूट रही है मतलब हमें इसे इतना पकाना है अगर आपने इससे कच्छा पकाया तभी अच्छा नहीं लगेगा और बहुत ज़्यादा ओवर कूप किया तभी अच्छा नहीं लगेगा अब बारी आती है आखरी ट्रिक की ये जो आमला है वैसे तो खटा अल्रेडी होता है विटेमिन C बहुत ज़ादा होता है लेकिन हलका सा कसेला भी होता है उस कसेलेपन को दूर करने के लिए हम क्या करेंगे इसमें एक नीम्बु का रस डालेंगे आप इसमें या तो एक दूबा नहीं है तो उपर वाले जो आमले रह जाते हैं वो काले भी हो जाएंगे उनमें फंगस भी लग जाएगी तो इस बात का ध्यान रखें आमला का अचार बिलकुल पानी में डूबा रहना चाहिए तब ये कब भी भी खराब नहीं होगा अब आपने इस दिवाली ख से थोड़ा शेक करते रहें उसके बाद बस खाना श्रू कर दीजिए अब बनाते हैं आमले का गटागट आज की जो रेसिपी बना रहे हूं मुझे उमीद है हां घर में बनेगी और लंच के बाद इसे खाई जाएगे ये गटागट जो बनेगे ना बच्चे भी आप भी से खाना पसंद करें क्योंकि बहुत तेस्टी है और आपको तंदरुस्त दुरुस्त रखेगी और आमला हमें हमेशा खाना चाहिए आज बनाएंगे तो बारों महिने तक इसे आप इंज्वाए कर सकते हो क्योंकि इसमें खराब होने का कोई चांसी तो चले चलते हैं आमले का गटा केट परनाने अब यहां पर लेते हैं आमले यहां मैंने 400 ग्राम आमले लिए को वाश करके मैंने साप कर लिया और कपड़े से पोच लिया अब हम क्या करेंगे इसी चाही तो आप स्टीन दे सकते हैं या फिन इसे प्रेशर कुकर में विसिन लगा सकते हैं लेकिन प्रेशर कुकर में हम विसिन लगाते हैं तब हमें बहुत कम पानी में से उबालना है ताकि वही पानी हमें यूज हो सके हम इसके न्यूट्रियन्स को खराब नहीं करना चाहते हैं तो या मैंने प्रेशर कुकर के अंदर सारे आमले को डाल दिया है इसके हम दो विसिन लग किसी सबजी की ग्रेवी में या फिर से ठंडा करके बालों में लगा से ये देखी सॉफ्ट इतना होना चाहिए कि ये अलग-अलग पीसिस हो जाएं इसे मैं कट करके कुटली हटा देती हूं इन आमलों को मैं मिक्सी में ब्राइन कर लेती हूं पानी नहीं डालना है ये इतनी सॉफ्ट हो गएं कि ऐसे ही पिस जाएगा अगर जरुवत पड़े थोड़ा सा पानी की तो जो हमने बॉइल किया हूँ पानी लिया था न वाइड यूज कर सकते हैं अनालिया है बहुत थोड़ा सा पानी लगा है काथ चमच मेरे पास ये मोटे तनेगा कुकर है इसी मैं ब बारी आती है इसमें गुड डालने की 400 ग्राम के असपास आमला था तो 400 ग्राम ही हम डालेंगे इसके अंदर गुड ये वन कप और ये हाफ कप जो भी आपके अंग गुड आता है गुड की चीनी आती है वो भी डाल सकते हैं आप इसे चीनी के साथ भी बना सकते हैं पर क्य गुड अगर बहुत जादा light color का होगा, तो light color के बनेंगे, गुड बहुत जादा dark color का होगा, तो उसे साफसे उसका color आ जाएगा, अभी इसमें बहुत सारी चीजें डलेंगी, और सारी एक से बढ़ कर एक healthy चीजें, यहाँ आपको छोटे-छोटे pieces अगर आम लेके दिखते ह जो grind नहीं हो पाए है, और आप इस तरीकी से press कीजे, वो press हो जाएंगे, या मुझे एक बात और आपसे कहने है, in case आप गटा-गट खाना नहीं पसंद करते, कई गरों में नहीं पसंद आता है, थोड़ी चटनी टाइप पसंद आती है, तो इस टाइप की चटनी भी बन सक गुर्खे साथ ये मिठी हो गई है, खटा वो अलड़ी होता है, वस थोड़ा सा काला नमक और सेंदा नमक डाल दे, तो इस खट्टी मिठी चटनी हो जाएगे, जिसे आप पोड़ी परांटे के साथ भी खा सकते हैं, यहा मैंने लिया दो छोटे चमच जीरा पाउडर, आदा चमच सेंदा नमक है, और आदा चमच काला नमक, इन सब चीजों को डाल कर पका लेते हैं फिर से, यू तो आमला बहुत ही जादा बड़िया विटेमिन C है, इसके अंदर बहुत खटा होता है, लेकिन थोड़ा सा कसेला भी होता है, उस कसेली बन को दूर करने के अब इसे हमें 3,4 मिट और पकाना है, जिससे थोड़ा सा ड्राइव होखे, ये कठा सा हो जाए, काफी ड्राइव हो गया है और बीच में जमा सा हो गया है, बस ऐसी कंसिस्टेंसी चाहिए, गैस बंद कर देती हूँ और इससे नॉर्मल टेंप्रेचर पर ठेंडा होने देत तो यहाँ पर हम क्या लेंगे, एक चमच लेंगे छोटा सा जिस साइस का हमी गटा गट बनाना है, तो ये छोटा चोटा चमच ले लिया और हाथों में हमें क्या करना है, पिसी चीनी और इस गटा गट को इस तरीके से गोल करना है, इससे क्या हो गया, वो जैसे मार्कीट म मिलते हैं रैप किया हुए ये भी हो गया और हाथ भी नहीं चिपके तो घी ओईल कुछ नहीं लेना है आपको इसी तरीके से बस थोड़ा सा पार्ट इसका लेना है और शकर में डिप कीजिए गोल गोल दोनों हथेनियों से इस तरीके से बनाए है न बिलकुल इंकी साइस के ऐसे बनाते जाए और उससे थोड़ा हवा में और ठेंडा होने देजिए जब ये पूरी तरीके से ठेंडे हो जाए तब काज के अच्छे जार में एरड़ाई जार में से बरके रख देजिए साल बर की छुपटी आपको कहना ही नहीं पड़ेगा इस गटार अट्टो खतम करो अपने आप खतम होते जाएंगे जब डाइनिंग टेमिल पर रखेंगे क्योंकि इतना स्वादिष्ट है ना खाने के बाद खाने का मन कर ही जाए एक और बात मैंने बताया था कि अगर जाए कि इसमें थोड़ी गुड़ की कमी है गुड़ को क्या करते हैं हम लोग अंडाजे से लेते हैं मतलब नापते नहीं है तो क्या होता है कि डेले की वज़े से प्रॉपर कप में दिखता नहीं कि डेड़ कब है कि नहीं तो इसका मतलत थोड़ा गुड़ कम है तो उसमे थोड़ा सा गोड और डाल दीजे, उसे थोड़ा और पका दीजे, जब ये थोड़ा और ड्राय हो जाए, तब इसे वाकिस ठंदा कीजे, तो ये पहचान है कि अगर ये चार गंडे बाद भी गीला है, मतलब गोड की कमी है, वीडियो पसंद आए, लाइक जरूर कीजे, वी कन्योसिना कीजे.